एक तरफ जहां देश में कोरोना केसेस का आंकड़ा 11 लाख के पार जा चुका है, यूपी और बिहार जैसे राज्यों में मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं, तो वहीं राजधानी दिल्ली का ट्रेंड अब उल्टा चल पड़ा है। पिछले 24 घंटे में दिल्ली में कोरोना के मामलों में अब तक की सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली। 24 घंटे में यहां नए नौ सौ चौवन केस सामने आए। 27 मई के बाद यह पहला दिन है जब दिल्ली में 1000 से कम केस सामने आए। दिल्ली का रिकवरी रेट भी तेजी से बढ़ा है, जो फिलहाल 84.78% है, तो वहीं डेथ रेट 2.96% रह गया है। आपको बता दें कि दिल्ली में कोरोना वायरस के अब तक कुल 1,22,793 मामले सामने आए हैं। इनमें से 1,03,134 मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं मरने वालों की संख्या 3,628 है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कोरोना पर काबू पाने का श्रेय केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच अच्छे तालमेल को दिया था। इसी का नतीजा है कि पिछले लगभग एक महीने से दिल्ली में कोरोना के मामलों में तेजी से गिरावट देखने को मिली है। टेस्टिंग, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग और ट्रीटमेंट में सुधार से दिल्ली में कोविड 19 का इन्फेक्शन रेट भी 6% से कम रह गया है। जुलाई में इन्फेक्शन की दर लगातार कम हो रही है और अब ये 10% से भी नीचे जा चुकी है। राहत की बात यह है कि पिछले 30 दिनों में इन्फेक्शन की दर में 18% की गिरावट दर्ज की गई है, जो दिल्लीवासियों के लिए एक शुभ संकेत है। nbt ऑनलाइन की रिपोर्ट।